दोस्तो कोलार गोल्ड फिल्स शौड में कहें तो केजियक इस सुपर हिक फिल्म को आप सभी ने देखा होगा इस फिल्म में दिखाई गई वो सोने की खादान सच है या कल्पना और क्या है इसके पीछे का असली सच आज हम आपको इस वीडियो में कोलार फिल्स से जुड़े कुछ असली फैक्ट्स बताएंगे जिने जानकर आप चौक जाएंगे तो अब बने रही है इस वीडियो में लाज्ट तक हमारे साथ जुड़ने के लिए दिख फैक्ट रूम को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दिए दोस्तो करनाटक के बैंगलोरु से लगबख 100 क गोल्ड देती रही है यहां 1880 से 2001 के बीच यानि की 121 सालों में लगबख 800 टन गोल्ड निकाला जा चुका है कोलार गोल्ड फिल के बारे में बताया जाता है कि यहां पर प्रथम सताब्दी से गोल्ड की खुदाई होती रही है और इस सोने की खादान से अंग्रेजों ने गोल्ड की खुदाई की है सदियों तक इस KGF से भारत को धन की प्राप्ति हुई और यह खादान भारत के सबसे गहरे खादानों में से एक ती जहां 1980 और 1990 के दसक में धरती की सतर से तक्रीबन 3 किलोमेटर नीचे खुदाई होती थी केवल दच्चिड आफ्रिका की कुछ खादाने हैं जो इससे गहरी हैं 19-वी सदी के अंतिम वज में 30 कंपनी जोन टेलर ने खुदाई करने का जिम्मा लिया और बड़ी-बड़ी मसीने लगाई गई जिनको चलाने के लिए बिजली की जरूरत थी और 1902 के समय में इस खादान में बिजली आ गई तब सिर्फ एस बिजली का निर्माड होना शुरू हुआ तो बिजली अधिक मात्रा में थी तब इस प्लांट से बिजली को और भी जगा दिया गया जिससे ये देश का पहला सहर बना जिसे बिजली मिली 2001 में इस खादान से खुदाई बंकर दी गई और अब वहां लोगों ने अपना घर बसा लिया और 2016 में मोदी सरकार ने केजियफ की निलामी के बारे में बुला और माना जाता है कि कोलार में अभी भी भारी मात्रा में गोल्ड मौजूद है और उस समय की तुलना में अब गोल्ड पांच गुना जादा महंगा हो गया है इन खादानों का खुलना एक तरह से यह एहम है जिसके चलते सोने की मांग पूरी होगी और देश की जेब का बोज़ भी थोड़ा कम हो जाएगा सिलिकोसिस को फेफडो की बिमारी है इस बिमारी को पहली बार केजियफ में पैचाना गया था तो दोस्तों कैसी लगी आज की वीडियो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले दिन एक नए एपीसोड के साथ अब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल दखिए